Hello everyone, welcome back on my channel Nutan online study. तो आज हम अपनी इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं action research, जिसे हिंदी में कहते हैं क्रियात्मक अनुसंधान। ठीक है, तो क्रियात्मक और अनुसंधान या action research क्या होता है इसके बारे में आज हम लोग अपनी इस वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, केवल कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करना है, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अदरवाइज़ आप मेरा दूसरा चैनल है लेसन प्लान कॉर्नर, वहाँ पर जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करेंगे तो आपको वहाँ पर भी मिल जाएगा। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे action research क्या होता है। ठीक है, तो बेसिकली हम जानेंगे इसके बारे में, थोड़ा सा जानेंगे कि action research क्या है, डेफिनेशंस देखेंगे, action research के कैरेक्टरिस्टिक्स जानेंगे, टाइप्स देखेंगे, यूजेस या नीड्स क्या है, स्टेप्स भी हैं इसके action research के, वो क्या है देखेंगे, और साथ ही हम देखेंगे स्कोप क्या होते हैं action research के। तो अगर आपने वीडियो चैनल, अब मेरा जो चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेरे इस चैनल पर आपको बीएड रिलेटेड वीडियो तो मिलती ही है, एज वेल एज अगर आप कमेंट करते हैं तो आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं action research क्या होता है। ठीक है, तो action research क्या होता है, बेसिकली टीचर के द्वारा यूज़ किया जाने वाला इवेल्युएशन के लिए या तो रिसर्च के लिए ये एक बहुत महत्वपूर्ण टूल है। इसके अलावा टीचर case study भी यूज़ कर सकती है। case study क्या है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, बट आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं action research क्या होता है। ठीक है, तो action research बेसिकली ये यहाँ पे देखिए, action research का मतलब होता है कि जब टीचर बच्चों को पढ़ाती है स्कूल में तो education संबंधी कई सारे जो प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, अदरवाइज़ और भी प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, तो उससे टैकल किस तरीके से करना है टीचर को, उसके लिए टीचर क्या करती है, रिपोर्ट तैयार करती है, रिसर्च करती है बच्चे के ऊपर। फॉर एग्जांपल, अगर जैसे बच्चा देर आता है स्कूल में, डेली देर आ रहा है, तो उसका टीचर क्या करेगी, उसको ऑब्जर्व करेगी। उसके बाद टीचर क्या करेगी, उस बच्चे के ऊपर रिसर्च करेगी। ठीक है, उसके बाद रिपोर्ट तैयार करती है। तो सारा उसके बारे में डेटा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना, ये सभी क्या करती है टीचर, अपना जो मतलब action research है वो एक फ़ाइल या तो एक हम कह सकते हैं डेटा तैयार करती है किसी एक प्रॉब्लम के ऊपर। इसे ही action research कहा जाता है। यहाँ पे आप हिंदी में देख सकते हैं, इंग्लिश में भी आप देख सकते हैं, यानी कि इमीडिएट उसका प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो निकालने की टीचर कोशिश करती है। ठीक है, उसको सिंपल शब्दों में हमने पढ़ लिया। आगे देखते हैं, अब हम लोग देख लेते हैं कि action research के कितने टाइप्स होते हैं। टाइप्स यहाँ पे देख सकते हैं, पार्टिसिपेटरी और प्रैक्टिकल। पार्टिसिपेटरी देखिए जो कि सोशल जो इश्यूज होते हैं उससे रिलेटेड होते हैं। ठीक है, जैसे कि बच्चे की जो सोशल लाइफ से रिलेटेड अगर टीचर रिसर्च करती है, जैसे कि अगर बच्चा जो है वो क्लास में लोगों से, बच्चों से अच्छे से बातें नहीं करता है, कोई दिक्कत है, तो वो किस में आएगा, पार्टिसिपेटरी action research में। और जो प्रैक्टिकल रिसर्च है, प्रैक्टिकल action research, वो बच्चे के जो है इन्वॉल्विंग इंडिविजुअल और team based inquiry, studying local practices, जो लोकल प्रैक्टिसेस हैं उस पर डिपेंड करता है। ठीक है, आगे देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो कर्ट लेविन थे, यहाँ पे हम देख सकते हैं कर्ट लेविन जो कि MIT के प्रोफेसर थे, उन्होंने सबसे पहले इस टर्म को यूज़ किया था 1944 में। उन्होंने अपने एक बुक में, अपने एक पेपर में जिसका नाम था action research and minority problems, इसमें उन्होंने फर्स्ट इस टर्म को यूज़ किया था, बट उन्होंने education के लिए इसको यूज़ नहीं किया था। ठीक है, बाद में से education में इस टर्म को यूज़ किया जाने लगा, action research को। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि सबसे फर्स्ट इसको किसने कॉइन किया था, किसने इसको खोजा था इस टर्म को, action research को, कर्ट लेविन ने। ठीक है, अब डेफिनेशंस देख लेते हैं। तो हम पहले तो शुरू करते हैं कर्ट लेविन से। कर्ट लेविन क्या कहते हैं, action research is comparative research on the condition and effect of various form of social action and research leading to social action that uses a spiral of steps, each of which is composed of a circle of planning, action and fact finding about the result of the action. तो कर्ट लेविन क्या कहते हैं कि जो action research है बेसिकली एक रिसर्च है जो कि on the condition and effect of मतलब जो सोसाइटी के जो वेरियस फॉर्म्स है, वेरियस एक्शन है, उसके ऊपर रिसर्च किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे आप हिंदी में भी देख सकते हैं, जिस संदर्भ में क्षेत्र में समस्या उत्पन्न होती है उसी संदर्भ में या क्षेत्र में उस समस्या का समाधान किया जाए तो हम शीघ्र बेहतर तरीके से समस्या का निदान कर पाएंगे, कर्ट लेविन कहते हैं। अकॉर्डिंग टू डेंसकॉम्बे, वो क्या कहते हैं डेंसकॉम्बे की क्रियात्मक अनुसंधान या तो जो action research है ये बेसिकली एक स्ट्रेटेजी है जिसके द्वारा किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाला जाता है। आगे देखते हैं अकॉर्डिंग टू गुड, गुड क्या कहते हैं कि जो क्रियात्मक अनुसंधान या तो जो action research है ये बेसिकली एक टूल है जो कि विद्यालयों में, स्कूल में शिक्षक या जो टीचर्स है, सुपरवाइज़र है, एडमिनिस्ट्रेटर है, वो लोग यूज़ करते हैं इम्प्रूवमेंट लाने के लिए किसी भी चीज़ में, चाहे वो education हो या कोई डिसीजन एक्शन हो, किसी भी क्षेत्र में परिवर्तन लाने के लिए यूज़ करते हैं। अब स्टीफन क्या कहते हैं कि action research क्या है, बेसिकली एक रिसर्च है जो कि प्रैक्टिशनर द्वारा किया जाता है अपने प्रैक्टिस में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए। ठीक है, आप इसमें से कोई भी डेफिनेशन यूज़ कर सकते हैं। आगे देख लेते हैं कि इसका जो है यूज़ क्या होता है? फर्स्ट है मतलब action research का यूज़ क्या किस लिए होता है। teaching मेथड्स, जो अलग अलग इनोवेटिव मेथड जो है उसको फाइंड आउट करने के लिए ट्राई करने के लिए, ठीक है। स्ट्रेटजीज़ के लिए जो टीचर्स होती हैं क्या करते हैं, टीचर में understand the learning strategy of students and modify the method of teaching accordingly. यानी जो टीचर है वो बच्चे के अकॉर्डिंग अपने जो मेथड ऑफ teaching है उसको मॉडिफाई कर सकती है। यहाँ पे देखिए इवैल्यूएटिव प्रोसीजर, ठीक है, trying open book test. Fourth है हमारा attitudes and values, life skill education through drama और रोल प्ले, यानी जो लाइफ स्किल education है वो किसके ज़रिए प्रोवाइड किया, मतलब किया जाता है, ड्रामा और रोल प्ले के ज़रिए। चलिए आगे देख लेते हैं। Continuing professional development of teachers, इससे क्या होता है कि टीचर की जो प्रोफेशन है, जो education का प्रोफेशन है, उसमें डेवलपमेंट होता है। मैनेजमेंट एंड कंट्रोल, इससे जो है क्लास में बिहेवियर्स को मॉडिफिकेशन करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स के द्वारा जो है इम्प्रूविंग कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, यानी जो पार्टिसिपेशन है बच्चों का वो उसको ज़्यादा इन्वॉल्व किया जाता है, ठीक है। अब स्टेप्स क्या है? स्टेप्स है सबसे पहले कि एडेड मतलब प्रॉब्लम को फाइंड करना। जैसे हमने फॉर एग्जांपल देखा कि अगर बच्चा लेट आता है, ठीक है, तो सबसे पहले उसमें हमने प्रॉब्लम फाइंड आउट कर लिया कि इसके अंदर कौन सी प्रॉब्लम है, ये बच्चा लेट आता है या तो ये बच्चा को घर में एनवायरनमेंट अच्छा नहीं मिल रहा है, जो भी है प्रॉब्लम टीचर ने पहले फाइंड आउट किया, उस प्रॉब्लम को डिफ़ाइन किया, उसके बहुत मतलब उसके संदर्भ में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट किया, ठीक है, उसके बारे में जानकारी ली। उसके बाद उसके जो कॉजेज़ हैं कि किस लिए ये बच्चा लेट से आता है, उसके कॉजेज़ भी जो है एनालाइज करने की टीचर कोशिश करेगी। फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस, टीचर क्या करेगी, हाइपोथेसिस जो है तैयार करेगी, ठीक है, उसके बारे में जो निवारण करने की कोशिश करेगी। फॉर्मुलेशन ऑफ वर्किंग आउटलाइन, उसका टीचर इवेल्युएशन करेगी, ठीक है, और लास्ट में अपना रिपोर्ट तैयार करती है, ठीक है, जो action research की जो रिपोर्ट है टीचर उसको तैयार करती है। तो ये थी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग स्कोप ऑफ action research देखेंगे, ठीक है। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।